हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? आई होप आप सब ठीक होंगे और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज मेरे वीडियो का टॉपिक है pentas प्लांट की care tips। ये है pentas flower plant और मेरे पास दो कलर के हैं। ये देखिए लाइट पिंक में और रेड कलर में। ये भी लाइट पिंक है, ये देखिए। और जो पहले दिखाई वो रेड में है। और अभी क्या है, देखिए मेरे पेंटास में ये देखिए पत्तियाँ सूख रही हैं और फूल भी जो पहले से खिले हुए हैं वो भी सूख गए हैं। तो पत्तियाँ सूख रही है, वो ज़्यादा उसका प्लांट के ख़राब होने का डर है। तो इसलिए मैं अभी क्या कर रही हूँ, इसकी मैं मतलब पूरी सफाई, निंदाई, गुड़ाई सब करूँगी और इसमें उसके बाद खाद डालूँगी। और ये है मॉर्निंग ग्लोरी का बीज, देखिए इसमें एक छोटा सा मॉर्निंग ग्लोरी का प्लांट उगाया था, वो फूल के उसमें बीज बन के देखिए सूख गया है। तो ये देखिए मैं घास निकाल रही हूँ इसमें से, जो भी खरपतवार उगे हैं उसकी सफाई कर रही हूँ। तो ये देखिए साफ भी हो गए और अब कुछ इस तरह से दिख रहा है मेरा प्लांट, अब अच्छा दिख रहा है। ये देखिए गमला भी टूट गया। तो इसको अच्छी तरह से इसमें गुड़ाई करके अब इसमें मैं वर्मी compost डालूँगी। देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और पेंटास का प्लांट तो आप सभी रखिए अपने घर में, अपने गार्डन में, क्योंकि ये साल भर फूल देने वाला प्लांट है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। और रेड कलर का और ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और ये कई कलर में आता है, रेड में, येलो में, वाइट में और पिंक में, लाइट पिंक में। तो बहुत ही खूबसूरत सा ये फ्लावर प्लांट है। इसे आप अपने गार्डन में ज़रूर ऐड कीजिएगा। और इस तरह से इसके बीच बीच में गुड़ाई करके इसमें खाद डालते रहिएगा, तो ये पौधा आपके गार्डन में साल भर बना रहेगा। ये देखिए मैं इसमें डाल रही हूँ और इसके सूखे हुए फूल और सूखे पत्ते को निकालते रहना चाहिए, तो उसमें नए बड्स बनेंगे और फ्लावर भी आएंगे। और ये पूरे बंच में खिले रहते हैं और ऐसा लगता है जब पूरा पूरे बंच में फ्लावर आते हैं तो एकदम बुके जैसे लगता है, बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये देखिए, और इसके सनलाइट में रखने की बात की जाए तो फिर इसे अभी समर आने वाला है, तो समर में दो घंटे या तीन घंटे ही रखिए, ज़्यादा तेज़ धूप में ना रखें। और इसे पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है गर्मी में, तो वो आप सुबह शाम दोनों टाइम देते रहिए।